Google pay ko chalu kaise karen, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। गूगल पे को चालू करने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर पे चले आएंगे और यहां पे टाइप करके गूगल पे आप इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन नंबर आप यहाँ पे इंटर करेंगे और जो भी आप फ़ोन नंबर यहाँ पे देंगे वह किसी बैंक के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए। उसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सिम को वेरिफिकेशन किया जा रहा है। जैसे ही वेरिफिकेशन ओटीपी के द्वारा किया जाता है तो यहाँ पे आपका गूगल पे का होम पेज खुल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऐड बैंक अकाउंट, तो यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे ऐड पे क्लिक करके। इसके बाद यहाँ पे बहुत सारा आपको बैंक अकाउंट मिल जाएगा। तो जो भी आपका बैंक में खाता है उस पर आप क्लिक कर देंगे। तो मेरा एसबीआई का, एसबीआई पे क्लिक करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद जो भी परमिशन है आप इसे अलाउ कर देंगे। इसमें से वेरिफिकेशन किया जाएगा आपका बैंक और गूगल पे को। इस तरह से आप गूगल पे में जो है अपने बैंक अकाउंट को जोड़ सकते हैं। बैंक अकाउंट को जोड़ने के बाद अब यहाँ पे आप यूपीआई पिन बनाएंगे। यूपीआई पिन बनाने के लिए आपको एटीएम कार्ड की ज़रूरत पड़ने वाला है। एटीएम कार्ड को आप साथ में रखेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक प्रोफाइल का ऑप्शन है, तो इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे और जो भी आपने बैंक अकाउंट को ऐड किया है उस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे मेरा एसबीआई है, एसबीआई पे हम क्लिक कर देंगे और एक नीचे में ऑप्शन आपको दिखेगा फॉरगेट यूपीआई पिन या यूपीआई पिन सेट, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट इंटर करेंगे और मंथ और एक्सपायर इंटर करेंगे। इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा और आप यहाँ पे यूपीआई पिन बना सकते हैं। ऑलरेडी मेरा बना हुआ है, इसीलिए हम नहीं बनाना चाहते हैं। उसके बाद अगर आप क्यूआर कोड से स्कैन करके पेमेंट करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर के द्वारा भी आप पेमेंट कर सकते हैं, बैंक डिटेल्स के द्वारा भी आप पेमेंट कर सकते हैं। अगर इस पेज को आप ऊपर करेंगे तो यहाँ पे बैंक बैलेंस को चेक करने के लिए चेक बैलेंस पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप अपना जो भी यूपीआई पिन सेट किए हैं वह यूपीआई पिन यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद आप अपना बैंक का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद जो भी आप ट्रांजैक्शन करते हैं, अगर आप ट्रांजैक्शन देखना चाहते हैं तो शो ट्रांजैक्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जितने भी ट्रांजैक्शन किए हैं वो यहाँ पे आपका दिखा दिया जाए। इसके बाद फिर से प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आप अपना गूगल कोड का क्यूआर कोड देखना चाहते हैं इस पे आप क्लिक कर देंगे तो आपका गूगल पे का क्यूआर कोड यहाँ पे दिखा दिया जाएगा। इसको किसी को भी स्कैन करके देंगे तो आपके खाते में पैसा आ जाएगा। तो इस तरह से गूगल पे को चालू कर सकते हैं।